हेलो दोस्तों, मेरा नाम है अभिजीत और आप देख रहे हैं notereview. दोस्तों, अगर आपके पास एक्सटर्नल हार्ड डिस्क या एसएसडी होगा जो कि आपने अपने पुराने लैपटॉप से निकाला है, तो यहाँ पर दोस्तों अगर आप उसका यूज़ करना चाहते हैं तो एक एक्सटर्नल हार्ड डिस्क enclosure या एसएसडी enclosure जो भी बोलते हैं उसकी ज़रूरत पड़ती है। अब देखो ये वाला ना सीगेट का हार्ड डिस्क है जो कि एक्सटर्नली आता है, सब कुछ पैक वैक होकर के, इसमें आप अपना वाला नहीं लगा सकते। तो ये कंपनी के द्वारा है तो ये तो अलग चीज़ है, लेकिन अगर आपको इस तरीके का एक्सटर्नल चीज़ डालना है ना तो आपके पास ऑप्शंस रहते हैं। ये थोड़ा ट्रांसपेरेंट वाला है, ये कम ट्रांसपेरेंट वाला है। और सिंस मेरे, मैंने अभी हाल ही में लैपटॉप खरीदा है एमएसआई का, और भी बहुत सारे लैपटॉप को अपग्रेड मैंने किया था, तो हार्ड डिस्क रखा हुआ था, तो मैंने सोचा चलो खरीदते हैं। और आज के इस वीडियो में मैं इसका एक रिव्यू भी कर दूंगा, आपको बताऊंगा कि बॉक्स कंटेंट क्या है, कैसा आपको मिलता है, स्पीड कैसा है, सब कुछ आपको बताऊंगा अगर आप भी खरीदना चाहते हैं तो। वीडियो पूरा अंत तक देखना, काफ़ी इंफॉर्मेशन आपको मिलेगा और अच्छा लगेगा ये वीडियो तो लाइक एंड शेयर भी ज़रूर करना। तो ये है दोस्तों हमारा मेन बॉक्स जो कि आप देख सकते हैं, ORICO की ब्रांडिंग है। यहाँ पर 2.5 इंचेस का हार्ड डिस्क enclosure है, यहाँ पर आप एसएसडी भी डाल सकते हैं और 3.0 का सपोर्ट आता है। स्पीड तो काफ़ी अच्छा लिखा हुआ है, लेकिन हम इसे टेस्ट करेंगे। और ये टूल फ्री ऑपरेशन है, मतलब आपको कोई भी स्क्रू ड्राइवर ये सब की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। वैसे यहाँ पर आप डिटेल्स देख सकते हैं, नौ सौ पचास रुपये इसका एमआरपी है, यानी कि नाइन फिफ्टी एमआरपी है। बाकी देखेंगे कि क्या सीन इसका बनता है। वैसे इसको मैंने लगभग छः सौ के आसपास परचेस किया है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं लिंक दे दूंगा। तो जैसे ही इसको आप अनबॉक्स करोगे तो यहाँ पर आपको मिल जाएगा एक यूजर मैनुअल, जिसके अंदर काफ़ी कुछ डिटेल्स लिखा हुआ है। तो अगर आप पहली दफ़ा इसको कवर अप नहीं, मतलब कवर से अनकवर नहीं कर पाओगे तो इसको देख लेना, समझ में आएगा। वैसे वीडियो देख लो, समझ में और अच्छे से आएगा। ये है दोस्तों हमारा मेन यूनिट और ये है हमारा केबल। केबल की लेंथ जहाँ तक मैं देख पा रहा हूँ अच्छी है। और यहाँ पर आपको USB 3.0 का सपोर्ट मिल रहा है, ये ब्लू वाला आप देख सकते हैं। वैसे हम टेस्ट करेंगे तो और भी अच्छे से आपको बता पाएंगे। तो यहाँ पर दोस्तों अगर आपको इसको ओपन करना है तो इस तरीके से आप नीचे की तरफ स्लाइड थोड़ा सा करोगे तो ये बाहर की तरफ निकल जाएगा और थोड़ा सा नीचे की तरफ से खींच करके आप इसे निकाल सकते हैं। और अंदर की तरफ कोई फोटो वोटो भी लगाओगे और ऊपर से रख दोगे ना तो और अच्छा लगेगा। और ये वाला जो पार्ट आप देख रहे हैं शॉक प्रूफ रहेगा, बेसिकली आप इसको लगा सकते हैं। और पीछे की तरफ एक ग्लू भी आपको दिया गया है तो आप इसको चिपका सकते हैं। मैं नहीं करूंगा, बाकी आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। तो अगर आपके पास हार्ड डिस्क होगा या एसएसडी होगा, कुछ भी होगा, आप इसको लगा सकते हैं इसके अंदर। वैसे अगर आपके पास थोड़ा बजट कम है तो आप सस्ता वाला भी खरीद सकते हैं, जो कि मैंने लगभग एक साल या दो साल पहले अनबॉक्स करके आपको बताया था। तो इसका आपको मैं किट दिखाता हूँ। और यहाँ पर से अगर मैं इस वाले का किट दिखाऊं, जिसको मैं निकाल नहीं सकता, पता नहीं निकलेगा या नहीं, लेकिन फिर भी ऐसे भी अगर आप देखोगे तो आपको समझ में आ रहा होगा कि काफ़ी डिफरेंसेस हैं, मतलब क्वालिटी वाइज भी आप देख सकते हैं। तो ये फ़र्क पड़ जाता है। बाकी दोस्तों यहाँ पर से हम इसको लगाएंगे तो जो पिन्स आपको मिल रहे हैं उसको आपको अच्छे से अलाइन करना होगा इसके पिन के साथ, और इस तरीके से आप स्लाइड करोगे, थोड़ा सा जेंटली पुश करोगे, ये लग जाएगा। अब उसके बाद आप चाहो तो शॉक प्रूफ वाला लगा भी सकते हैं, नहीं भी लगा सकते हैं। उसके बाद इसको मतलब कवर अप करना होगा तो नीचे की तरफ से थोड़ा सा आपको अच्छे से अटकाना होगा और उसके बाद दोस्तों आप स्लाइड कर सकते हैं। अंदर कुछ कार्ड वार्ड भी डाल सकते हो थोड़ा, मतलब जिस तरीके से अभी आपको ठीक लगता है आप अपने हिसाब से बना लेना। बाकी चलो ये हमारा रेडी हो चुका है। अब देखो यार कनेक्ट करना भी काफ़ी आसान है। सिंपली आपको यहाँ पर से प्लग इन करना है अपने सिस्टम के अंदर जो यूएसबी वाला ड्राइव है उसके अंदर आप सिंपली यूएसबी पोर्ट के अंदर डाल देना।
आप आसानी से ये देख पाओगे कि कनेक्ट हो गया है। तो एग्जिस्टिंग पहले से दो तीन ड्राइव थे मेरे, अब यहाँ पर जैसे ही मैंने इसको कनेक्ट किया तो और दो तीन ड्राइव आगे हैं जो कि आप देख सकते हैं। अब यहाँ पर दोस्तों अगर मैं आपको दिखाऊं, कनेक्ट करने के दौरान ही आपको यहाँ पर से एलईडी ग्लो करता हुआ दिख जाएगा। यहाँ पर से पहले ब्लू जलेगा और जैसे ही ये रीड होगा ना तो ये पिंक टाइप से भी ग्लो करना स्टार्ट होगा। अब यहाँ पर से दोस्तों read and write speed test करने के लिए एक फाइल मैंने अपने डेस्कटॉप पे क्रिएट किया है जो कि 4.81 जीबी के अप्रॉक्स का स्पेस ले रहा है। ये मेरे एसएसडी के अंदर है। अब यहाँ पर दोस्तों हम हार्ड डिस्क के अंदर इसे कॉपी करेंगे जो कि अभी जस्ट मैंने परचेस करके आपको दिखाया है। तो यहाँ पर से आप देख सकते हैं जो राइट स्पीड है एसएसडी का वो लगभग यहाँ पर से 75 एमबीपीएस के अप्रॉक्स के स्पीड पे आ रहा है। अब जो आपने कंपनी का टैगलाइन देखा होगा उस पर बी छोटा रहता है तो वो अलग है, यहाँ पर बी बड़ा है। तो ये चीज़ आप गूगल करके समझ लेना, एट बीट्स क्या होता है, बिट्स बाइट्स में फ़र्क क्या है। बाकी यही स्पीड मैटर करता है और ये वाला स्पीड होना बहुत ज़रूरी है जो कि आप देख सकते हैं। और टोटल दोस्तों 4.81 जीबी का अप्रॉक्स का जो फाइल साइज है उसको फाइनली कॉपी होने में लगभग एक मिनट आठ सेकेंड के आसपास लग गए हैं। अब चलो इस प्रोसेस को हम यहाँ पर से रिवर्स करके देखते हैं। तो इस फाइल को मैं डिलीट कर देता हूँ। यहाँ पर से दोस्तों मैं अपने हार्ड डिस्क नए वाले से कॉपी करने वाला हूँ एसएसडी के अंदर और देखते हैं क्या सीन बन करके आता है। तो आप देख सकते हैं स्पीड यहाँ पर अगेन आपको अच्छी मिल रही है, 78 75 के अप्रॉक्स मिल जा रहा है और एक मिनट चार सेकेंड के अप्रॉक्स में ये पूरी तरीके से हार्ड डिस्क के अंदर के फाइल को एसएसडी में राइट कर दिया है, यानी कि रीड स्पीड भी अगेन इसकी काफी अच्छी है। अब देखो यार फाइनली कंक्लूजन की बात जहां तक रही दोस्तों, तो मैं आपको यही सजेस्ट करूंगा कि अगर आपके पास 500, 600, 700 के आसपास का बजट है तो एक ही बार इन्वेस्ट करो, 3.0 के साथ ही जाओ या उसके ऊपर भी अगर आपको मिलता है तो जा सकते हैं। फायदा क्या होगा ना कि आप लॉन्ग, जैसे आज तो आप खरीद रहे हैं, अब हार्ड डिस्क की जरूरत कब आपको पड़ेगी नहीं पड़ेगी, मे बी डेली पड़ती होगी, मेरे जैसा तो मुझे तो डेली पड़ता है, तो उस वजह से ना मेरे लिए स्पीड ज़्यादा मैटर करता है। तो मैंने सोचा चलो इस पर अपग्रेड करते हैं। तो अगर आपके लिए स्पीड ज़्यादा मैटर करता है तो इसको डेफिनेटली देख सकते हैं। I agree कि थोड़ा महंगा है बट एक बार पैसे लगाओ यार, हमेशा के लिए मतलब खुश रहो, टेंशन फ्री रहो, यही चीज़ रहेगा। तो मेरे हिसाब से ये ठीक है। लेकिन हाँ, अगर आपका बजट अलाउ नहीं करता है तो आप फिर सस्ता वाला भी खरीद सकते हैं, जो कि usb 3.0 वाला नहीं आता है, सस्ता वाला आता है, तो उस पर स्पीड उतना तगड़ा नहीं मिलेगा, तो वो आपको देखना है। बाकी मुझे तो ये डिवाइस काफ़ी अच्छा लगा, मैंने इसका यूज़ किया काफ़ी देर तक, हीट वीट वैसा इशू नहीं है, बस वही है कि ट्रांसपेरेंट है तो दिखता है, तो आप इस पर कलाकारी कर सकते हैं, नीचे अंदर आप अपना फोटो वोटो डाल सकते हैं, ऊपर फोटो वोटो डाल सकते हैं और फिर पैक कर दोगे तो वो अंदर रह जाएगा। तो जितनी भी कलाकारी है आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। बाकी दोस्तों मेरे पास ना यहाँ पर से इसका केस भी है, तो एक्चुअल में मैं इस केस का यूज़ कहाँ पे करता हूँ, मेरे पास जो एक्सटर्नल हार्ड डिस्क है ना जो मैंने खरीदा था 1.5 टीबी वाला, तो उसके साथ मैं इसको रखता हूँ और इसके कंपार्टमेंट के अंदर काफ़ी जगह है, तो अब से दोस्तों मैं इसको भी रखूँगा। तो I think अगर आप ये सब खरीद रहे हैं तो 200-250 के आसपास ये भी मिलता है, इसमें भी आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो मैंने आपको हर एक जानकारी बता दिया, स्पीड टेस्ट, बॉक्स कंटेंट वंटेंट सब कुछ आपको बता दिया। अगर आपको खरीदना होगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सारे यूजफुल लिंक दिए हुए हैं, जा करके आप डायरेक्टली परचेस कर सकते हैं। और ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा होगा यार तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना और चैनल पर नए होंगे तो सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन भी प्रेस कर लेना। तो मैं हूं आपका दोस्त अभिजीत, मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks a lot for watching.